शिंगला दिला के रामपूर उपमंडल के नरेन में 19 वर्ष से कम आईवर की स्कूली छातर चातराओं की खंड स्तरी खेल कूद प्रतियोगी तका समापन हो गया। इस मौके पर हिमफेड के अद्रिक्ष एवं भाजपा प्रदेश उपादेक्ष गनेश दत ने कहा कि इस बार मोदी लहर को देखते हुए रामपूर विधान सबा हलके के लोगों ने भी तेस्ट बदला है। लोग सबा चुनावों में भाजपा को यहां से बढ़त मिली है। उन्हों का कहना है कि वत्मान में देश भाजपा प्रदेश की सरकारों के काम करने का धंग बदला है। बिचोलियों और रस्टाचारियों पर तेजी से नकेल कर्षी जा रही है। हीमफेड के अध्यक्ष एवम प्रदेश भाजपा उपाध्यक्ष गनेश दक्त ने कहा कि इस बार मोदी लहर को देखते हुए रामपूर विदान सबा खलके के लोगों ने भी टेस्ट बदल दिया है। और लोग सबा चुनावों में भाजपा को बहरी बढ़त दिलवाई ही है। उन्होंने कहा कि वर्तमान देश परदेश की सरकारों के काम का ढंग बदल चुका है। बिचोलियों और भरस्ताचारियों पर तेजी से नकेल कसी जा रही है। उन्होंने इस बात का खुलासा शिमला जिला के रामपूर उपमंडल के नरेन में 19 वर्ष से कम आईवर कि स्कूली चात्राओं की खंड सरी खेल पते होगी ता कि समापन अवसर पर कहे। परदेश में एक नया इत्यास रचा है। इसके लिए आपको बहुत बहुत पताई देना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि स्कूली खेलों को बढ़ावा देने के लिए तेजी से प्रयास किये जा रहे हैं। शिक्षा के साथ खेलों का शारिरिक और मानसिक तोर पर होना आवशक है। इससे मनुश्य स्वास्ते रहने के साथ साथ बौदिक विकास भी होता है। उन्होंने कहा कि आज के युवा खेलों को वेवसाई के तोर पे भी अपना रही हैं। इस शेतर में रोजगार के साथ शोहरत भी सामिल है। उन्होंने कहा कि जिन स्कूलों के चातर इस परतियोगिता में जीत नहीं पाएं हैं वे निराश ना हो। अगली बार इससे बहतर परदशन करने का संकल पलें। उन्होंने कहा कि इस तरह के स्कूली खेलों के आयोजन से चातरों में आपसी समाजसे के साथ साथ स्वास्ते प्रतिस्पर्दा की भावना भी पैदा होती है। अच्छे राज लेता बने और एक अच्छे समाज से भी बने ये हमारी आपको सुपना मनाया है। एक और इन्होंने कहा कि जो सीध स्टोरिज खोलने की बात कही है। हम हिमाचल प्रदेश में बागवानी दुक्षित्र है। उसमें खिनौर है, ये सिमला जिला है, रोडू है, रामपुर है, हमारे दुक्से छेत्र है। उसके लिए फोल्ड स्टोरिज बनाने का प्रपोजल हमने भारत सरकार को पहले ही बेह दिया है। और आप जैसे ही जल्दी हमें उनकी स्टोरिज में रखकर करके अच्छी पैसा मिलेगा आपको। मैं आपको आस्वस्त करता हूं कि स्टोरिज आके पढ़ने वाले है। कारकर में वक्त हो गया है एक और ब्रेक का ब्रेक के बाद जारी रहेंगी प्रदेश की कतिविरियां।